सो हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। गाइज आज के स्टूडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप फोन की एप्लीकेशन को अलग अलग पासवर्ड से लॉक कर सकते हो। दोस्तों आप सब अपने फोन की एप्लीकेशन को लॉक तो जरूर करते होंगे, लेकिन गाइज एक ही पासवर्ड सभी एप्लीकेशन पे काम करता होगा, एक ही पासवर्ड से सभी एप्लीकेशन ओपन होते होंगे, ठीक है। इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके अलग अलग पासवर्ड आप एप्लीकेशन पे सेट कर सकते हो। कभी किसी को पता नहीं चलेगा कि कौन से एप्लीकेशन पे क्या पासवर्ड सेट है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसे ये वर्क करता है। सबसे पहले यहां पे हम अमेजॉन को ओपन करते हैं। यहां पे हम पासवर्ड डालते हैं वन टू थ्री फोर और यहां पे आप देख सकते हो हमारा जो अमेजॉन है वो ओपन हो चुका है, ठीक है। इसके बाद अब हम व्हाट्सएप को ओपन करते हैं। यहां पे हम डालते हैं फोर टाइम टू, आप देख सकते हो व्हाट्सएप ओपन हो चुका है, ठीक है। अब हम फिर से कोई दूसरा एप्लीकेशन ओपन करते हैं। यहां पे हम डाल देते हैं फोर टाइम वन, आप यहां पे देख सकते हो ये भी एप्लीकेशन ओपन हो चुका है, ठीक है। इस तरह गाइस आप सभी एप्लीकेशन पे मल्टीपल पासवर्ड सेट कर सकते हो जो कि काफी ज्यादा सिक्योर है, ठीक है। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, काफी ज्यादा मजेदार है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखेगा। और गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब आपको सबसे पहले अपने फोन के प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पे सर्च करना है ऐप लॉक फिंगरप्रिंट, ठीक है। आपको यहां पे थर्ड नंबर पे एक एप्लीकेशन मिलेगा ऐप लॉक फिंगरप्रिंट। इस एप्लीकेशन को आपको यहां से इंस्टॉल कर लेना है। 50 मिलियन से भी ज्यादा बार ये डाउनलोड किया जा चुका है। 4.3 की काफी अच्छी रेटिंग है। सिर्फ तीन एमबी का एप्लीकेशन है, ठीक है। ऑलरेडी इस एप्लीकेशन को मैंने इंस्टॉल कर रखा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको इसमें सेटअप करना है। सिंपली आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करना है। अब दोस्तों आपको यहां पे एक मास्टर पिन क्रिएट करना है, यानी एप्लीकेशन का ये पिन है, ठीक है। जब भी आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो ये पिन आपको यहां पे डालना होगा, तभी ये एप्लीकेशन ओपन होगा, ठीक है। दोस्तों अब यहां पे जो पिन क्रिएट होगा इसका कोई भी लिमिट नहीं है, ठीक है। आप फोर डिजिट का, सिक्स डिजिट का, एट डिजिट का पिन क्रिएट कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे यहां पे हम सिक्स डिजिट का पिन क्रिएट करते हैं। और गाइज मैं आपको बता दूं कि ये जो पिन है ये आपको हमेशा याद करके रखना है। अगर आप एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल भी करोगे तब भी ये पिन आपको डालना होगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहां पे क्लिक करना है। अब आपको फिर से पिन को कंफर्म कर देना है। अब गाइज इसको नो कर देना है, ठीक है। तो यहां पे जो मास्टर पिन था वो क्रिएट हो चुका है। इसके बाद गाइज आपको यहां पे तीन ऑप्शन मिलेंगे, आपको सिंपली सेटिंग पे क्लिक करना है। अब गाइज आपको यहां पे एक ऑप्शन मिलेगा मल्टीपल पासवर्ड का, ठीक है, आपको इस पे क्लिक करना है। अब गाइज आपको यहां से मल्टीपल पासवर्ड क्रिएट करना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको पासवर्ड को क्रिएट करना है। सिंपली आपको प्लस पे क्लिक करना है, ठीक है। अब गाइज आपको यहां पे अलग अलग तरीके मिलेंगे, ठीक है। जो भी आपको ठीक लगे आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो, पासवर्ड पैटर्न, पासवर्ड रजिस्टर, ठीक है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या सेलेक्ट करना चाहते हो, क्या आपको ठीक लगता है, ठीक है। जैसे यहां पे हम पासवर्ड पे क्लिक करते हैं। अब गाइज आपको यहां पे पासवर्ड क्रिएट करना है। जो भी पासवर्ड आप ऐप पे सेट करना चाहते हो आपको यहां पे वो पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। जैसे हम डाल देते हैं फोर टाइम वन। इसके बाद यहां पे क्लिक करना है। अब आपको पिन को फिर से कंफर्म कर देना है।
अब इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। जो भी पासवर्ड आपने सेट किया है हम डाल देते हैं फोर टाइम वन। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लॉक्ड ऐप्स पे क्लिक करना है और आपको प्लस पे क्लिक करना है, ठीक है। आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। जिस भी एप्लीकेशन को आप लॉक करना चाहते हो आपको यहां से उसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे हम अमेजॉन को करना चाहते हैं तो इसको हम इनेबल कर देते हैं। इसके बाद आपको प्लस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो अमेजॉन था वो फोर टाइम वन पासवर्ड से लॉक हो चुका है, ठीक है। अब हम बैक आते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो फोर टाइम वन पासवर्ड से हमारा अमेजॉन लॉक हो चुका है, ठीक है। इस तरह गाइस आप किसी भी एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो मल्टीपल पासवर्ड से, अलग-अलग पासवर्ड से, ठीक है। अब गाइस चलिए मैं आपको दूसरा कोई एप्लीकेशन लॉक करके दिखाता हूं। आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना होगा, फिर से आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना है जो भी आपको ठीक लगे, ठीक है। हम फिर से पासवर्ड पे क्लिक करते हैं। इसके बाद गाइस आपको फिर से पासवर्ड डालना है, ठीक है। यहाँ पे आपको फिर से मल्टीपल पासवर्ड डाल देना है। जैसे इस बार हम डाल देते हैं फोर टाइम टू। फिर से आपको इसको कंफर्म करना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देना है, जो भी पासवर्ड आपने सेट किया होगा। अब यहां से आपको एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना है, ठीक है, जिस भी एप्लीकेशन को आप लॉक करना चाहते हो। अब आपको यहां पे प्लस पे क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको यहां से उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे यहां पे हम क्रोम को लॉक करना चाहते हैं तो क्रोम को इनेबल कर देते हैं, ठीक है। अब आपको प्लस पे क्लिक करना है तो हमारा जो क्रोम है वो लॉक हो चुका है, ठीक है। अब हम बैक आते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो अमेजॉन लॉक हो चुका है, क्रोम ब्राउजर लॉक हो चुका है, ठीक है। अब हम फिर से व्हाट्सएप को लॉक करते हैं। यहां पे हम पासवर्ड डाल देते हैं फोर टाइम थ्री। इसके बाद गाइस यहां भी हम डाल देते हैं अपना पासवर्ड। इसके बाद एप्लीकेशन को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। आपको प्लस पे क्लिक करना है। अब यहां पे हम व्हाट्सएप को इनेबल कर देते हैं। इसके बाद आपको प्लस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहां पे हमारा जो व्हाट्सएप है वो भी लॉक हो चुका है, आप यहां पे देख सकते हो, ठीक है। अब गाइस यहां पे हम एप्लीकेशन को बंद कर देते हैं। अब हम अमेजॉन को ओपन करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप यहां पे देख सकते हो अमेजॉन लॉक हो चुका है। अब हम डालते हैं फोर टाइम वन और हमारा जो अमेजॉन है वो अनलॉक हो चुका है। अब हम व्हाट्सएप को ओपन करते हैं, ठीक है। व्हाट्सएप पे हमने पासवर्ड डाला था फोर टाइम थ्री, तो आप देख सकते हो व्हाट्सएप भी अनलॉक हो चुका है। इस तरह गाइस आप मल्टीपल अलग-अलग पासवर्ड से एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।